अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope के फ्रेंड्स आप सब खैरियत से होंगे। alia cut kurti की हम कटिंग आज आपके साथ शेयर कर रहे हैं और यहाँ पर हमारा बॉर्डर है और ये तीन मीटर फैब्रिक है। तो इस बॉर्डर को हम हटा देंगे और इस बॉर्डर को हम वेस्ट पर और नेक पर यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम कपड़े को यहाँ से सीधा कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप ये वीडियो किस कंट्री से देख रही हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद हम अपने चेस्ट की मेजरमेंट यहाँ पर लेंगे और कपड़े को हम यहाँ से सेपरेट कर लेंगे। चेस्ट है हमारा फोर्टी डिवाइड बाई टू करेंगे, ट्वेंटी प्लस इसमें फोर इंच हम ऐड करके यहाँ से कपड़े की चौड़ाई हम निकाल लेंगे। तो यहाँ तक हम ट्वेंटी फोर इंच फैब्रिक ले रहे हैं। चेस्ट फोर्टी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर alia cut kurti ki cutting करेंगे। यहाँ से मैं कपड़े को कटिंग कर लूँगी। इसके बाद हम बॉडी की लेंथ मेजर करेंगे। कपड़े को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। बॉडी की लेंथ है फिफ्टीन प्लस इसमें हम वन इंच कर लेंगे। सिक्सटीन इंच पर हम यहाँ से कपड़े की कटिंग कर लेंगे। ये कपड़े की दो लेयर है, इसको हम अभी फोल्ड करेंगे। तो ये हो गया कपड़े की फोर लेयर फ्रंट और बैक के लिए। इसके बाद हम अपने शोल्डर की मेजरमेंट लेंगे। शोल्डर है हमारा फोर्टीन प्लस उसमें हाफ इंच करके सेवन पॉइंट फाइव पर हम यहाँ पर निशान लगाएंगे। आर्म होल हम यहाँ पर एट इंच लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर वन फोर्थ ऑफ चेस्ट की मार्किंग टेन इंच पर करेंगे। दो इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंगे। वेस्ट राउंड हम यहाँ पर लेंगे, जितनी हमारी वेस्ट राउंड होगी थर्टी सिक्स डिवाइड बाय फोर करेंगे, नाइन इंच पर निशान लगाएंगे। दो इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा फैब्रिक देंगे। फिटिंग के निशान को हम इस तरह से मिला लेंगे। कटिंग के निशान को भी हम मिला देंगे। यहाँ से हम अपने आर्म होल का शेप ड्रॉ करेंगे। शोल्डर लाइन से हम चेस्ट लाइन को मिला लेंगे। अंदर के साइड पर हम एक इंच का निशान लगाएंगे फ्रंट आर्म होल की डीप कटिंग के लिए। इस तरह से हमें तिरछी लाइन ड्रॉ करना है। बैक पार्ट पर हम आर्म होल की गोलाई दो इंच पर देंगे और फ्रंट पार्ट पर हम आर्म होल की गोलाई वन इंच पर देंगे। इस तरह से हम यहाँ पर फ्रंट पार्ट पर भी गोलाई का शेप ड्रॉ कर लेंगे। मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है, इसकी कटिंग कर लेंगे।
कमर के साइड से हम हाफ इंच की तिरछी कटिंग करेंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पर शोल्डर ड्रॉप करेंगे हाफ इंच। इसके बाद हम यहाँ पर एक पार्ट लेंगे, बैक पार्ट को हम हटा देंगे। फ्रंट पार्ट की यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हम alia cut की मार्किंग कर रहे हैं। कपड़े की बंद साइड से हम पाँच इंच का निशान लगाएंगे। इस तरह से यहाँ पर मार्किंग कर लें। तिरछी लाइन हम ड्रॉ करेंगे। नेक्स्ट हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। यहाँ पर हमारे alia cut की कटिंग पूरी हो चुकी है। नेक्स्ट हम यहाँ पर फ्रंट आर्म होल के लिए डीप कटिंग कर रहे हैं।
वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इससे हमें बहुत बड़ी आपकी तरफ से एक हेल्प होगी। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी।
कटिंग के बाद की लुक कुछ इस तरह से होगी। इसके बाद हम घेरे के पार्ट की कटिंग करेंगे। घेरे के पार्ट के लिए हम यहाँ पर कपड़े को फोर लेयर में लेंगे। लेंथ में हम इसे फोल्ड कर लेंगे। ये कपड़े की फोर लेयर है। बॉडी की लेंथ माइनस करेंगे फिफ्टीन इंच। लेंथ में यहाँ पर फोर्टी फाइव इंच ले रही हूँ, प्लस इसमें वन इंच कर लेंगे फोर्टी सिक्स इंच। यहाँ पर आप अपने लेंथ के अकॉर्डिंग मार्किंग कर सकते हैं। यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर हमारा कपड़ा जुड़ा हुआ है तो हम इसकी कटिंग कर लेंगे। बैक पार्ट के कपड़े को हम हटा देंगे। फ्रंट पार्ट के लिए हम एक कपड़े को लेंगे। कपड़े को हम फोल्ड कर लेंगे। खुली साइड से हमें मार्किंग करनी है। बॉडी पार्ट से हमने फाइव इंच माइनस किया है तो यहाँ पर हम फाइव इंच का निशान खुली साइड पर लगाएंगे। तिरछी लाइन हम ड्रॉ करेंगे, बंद साइड पर हम इसे मिला देंगे। इस तरह से हमें यहाँ पर मार्किंग करनी है। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर करें।
तो यहाँ पर हमारे घेरे की भी कटिंग हो चुकी है। नेक्स्ट हम यहाँ पर अपने स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। स्लीव्स के कपड़े को हम फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग स्लीव्स की लेंथ रख सकते हैं। मैं यहाँ पर अपनी स्लीव्स की लेंथ ट्वेंटी इंच रख रही हूँ। चौड़ाई में हम अपने आर्मोल से दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे। साढ़े तीन इंच पर हम निशान लगाएंगे। इस निशान को हम सीधा ड्रॉ कर लेंगे। ऊपर के साइड से हम ढाई इंच का निशान लगाएंगे सीधा। नीचे के साइड पे हम दो इंच देंगे। इन दोनों निशानों को हम कर्व शेप देते हुए मिला लेंगे। स्लीव्स की मार्किंग कंप्लीट है। यहाँ से हम अपने आर्मोल की शेप की कटिंग कर लेंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पर अपने फिटिंग की मार्किंग करेंगे। 5.5 इंच, 2 इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा मार्जिन देंगे। इस तरह से हम यहाँ पर इसे मिला लेंगे। आर्महोल बाइसेप मेरा यहाँ पर है 7.5 इंच। यहाँ पर हम निशान लगा देंगे। तो ये हमारी फिटिंग का निशान है। इन दोनों निशानों को मिलाकर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी alia cut kurti ki cutting पूरी हो चुकी है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत thanks. यहाँ पर हम बॉर्डर से डिज़ाइनिंग भी करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो देखना ना भूलिएगा। तो फिर मिलेंगे फ्रेंड्स हम एक नई वीडियो के साथ। वीडियो को पूरी एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत thanks.